लॉक अप में हुई बड़ी लड़ाई वेल आखरकार कंटेस्टन्स के बीच में बड़ा मुद्दाव बनता हुआ क्यों नजर आया है चलिए पूरी अपड़ीट बताएंगे आपको अस वीडियो में नमस्कार में स्ट्रोस्टे आप सबकर स्वागत करती हूं हमारी योडि लेकिन धीरे मिसन्ड़स्ट्राण sophomore करिगए लगी अब कंटेस्टन्स के पास दो वाश्रूम नहीं बलकि एक वाश्रूम प्रोवाइड कर दिया गया है क्योंकि अre держ डास्क नैंए कंपीट कर पाया था और उसी एक वाश्रूम में सब को यूज करना है उसी एक और जखड़े लड़ाईया अब शुरू होने वाली है क्योंकि इस बीच जो चीजें है वो काफी ज़दा कॉम्प्लिकेट होते हुए नजर आ ली है सबसे पहले तो सबको वेस्टर नहीं बलकि इंडियन वाश्रूम प्रोवाइड किया गया है जो कि अपने आप पर हीं सब ही के लिए प्रॉब्लम वाली बात है और उपर से एक वाश्रूम को बंद कर दिया गया है सिंगल वाश्रूम है सब के लिए जहां कि बागी कुछ कंटेस्टेंट्स उस वाश्रूम को स्मोकिंग के लिए भी यूज़ कर रहे है जिस पर कि आफ सवाल उठाते नज़र आई है पायल रौतकी जो यहाँ आई रौतकी स्मोक नहीं करती है जिसके बाद कि वो स्टान लेने के लिए सामने आई है कि आखर काड जब वो नहीं स्मोक करती है तो उस वाश्रूम को यूज़ करके वो अपना लंग्स क्यों खराब करे उन्हें अलग से वाश्रूम प्रोवाइड कराना चाहिए या स्मोकिंग इस इन सिंगल वाश्रूम में मना करना चाहिए तो यह अपने आप में ही बहुत बड़ी चीज़े सामने आ रही है जो कि अपने आप में बड़ी बात है तो धीरे धीरे कॉंट्रवर्सी अब क्रियेट हो रही है आज नया जेलर भी आना है तो देखना होगा दिल्चस्प के आखरकार क्या कुछ इंट्रेस्टिंग होने वाला है आज के लोक अप में वैल आप क्या कुछ कहना चाहेंगे पूरी अपडेट को लेकर कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए साथ ही साथ एंटिटेन्मेंट दुनिया की बाकी खबरों के लिए जुड़े रहे हमार चाहन के साथ धैने बाद